माई ये फ्रेंड्स और माई ये सब्सक्राइबर इस बार एक बहुत ही इंटरस्टिंग वीडियो में आप ले करके आया हूँ वीडियो को अंतर देखेगा क्योंकि ये वीडियो आपके बहुत ही काम की चीज हो सकती है और आपके बहुत सारे पैसे भी पचा सकती है क्योंकि हम सभी के घर में बच्चे होते हैं और अकसा देखा जाता है बच्चे अपने नाक में कुछ न कुछ डाल लेते ज्यादा तर तो इरेजर होती है वह खेलते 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 तो कुछ करते हैं नाग बढ़ा लेते हैं अगर आपके पैसे भी खटूंगे आपके समय भी लगेगा तो मैं आपको एक टेक्नीक बता जो जिस्टे कि आप घर बेही बच्चे के एक नाग में गए एरेजर के टुकड़े अराम से निकाल सकते हैं बगर किसी हाम और इंजीरी के हुए प्योंकि जब नाग में अगर अगर कुछ गया है अब कुछ भी उससुर निकालने गोषिश करेंगे तो जादा चाहस है कि पीछे के तरफ चला जाएगा तो आईए हम देखते हैं कि हमको क्या कैसे निकाल सकते है और यह वीडियो आपके कैसे काम को आ सकता है और एक बार और फिर जादा रूमा वीडियो देखने के बाद वगर सब्सक्राइब कि यह चैनल से मत विदा लीजेगा और आई चली देखते हैं कि इसका क्या प्रसीजर है तो फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बताया तो मैं आ अक्सर होता है बच्चे खेलते समय या जान बुझ कर गई अपने नाग में एरेजर का टुपड़ा डाल लेते हैं तो अगर आप हॉस्पिल जाने के स्थी में नहीं है तो आप उसको घर पर कैसे लिए निकाल सकते हैं क्यों जाद देखते हैं कि जैसे कि यह रबर है निकालने की कोशिस करते हैं तो जाद है चांस होगा कि यह पीछे और धग्लता चला जाएगा जागर के अंदर कर सकता है तो अप गर पें कैसे निकाल सकते हैं वह मैं आपको गाना जाता हुब आपको करना क्या है आपको लेना है एक toothpick ले सकते हैं यह सकते हैं इस तरह से साथ में जो फैवी कुई कार्टी है मार्केट में यह अपने सकते हैं और एक eraser जो उसी eraser का टुकड़ा या तो कोई और बहुत ही छोटा सा टुकड़ा तो कि नौसरी के अंदर चला जाया राम से उस वह आपको लेना है इसमें आपको प्रकॉशन क्या रखना है कि आपको कोशिश करें आप एक हाथ से यहां पर पीछे से यहां पर हदी शुरू होती है वहां पर कसके दबाएं दबा करके इसको आ तो माली इस तरह से उन्नाथ के अंदर एरेजर के चला गया है तो फिर आप क्या करेंगे पहले एक छोटा टुकड़ा एक चले लेंगे और इसको यह मैचिस्तिक में या तूथपिक में आराम से चला जाता है तो इसमें इसको जो है आप डाल लेंगे इसके अंदर कि अब इस तरह से यह जो है उसी जो या झाल जिया आप हमने यह लिए उपर वाले से पर लगा लिए इस तरह से इस तरह से हमने में इसको लगा लिए अब यह जो नोशनल दिख रही है या तो जैसे में पीछे से दवा करके रखेंगे ठीक अदर्वाइस आप इसको इसमें अंदर डालेंगे और जस्ट ऐसे करेंगे कि यह उस रबर एरेजर में टच कर जाए ऐसे टच कर दिए इसको कोई जोर नहीं लगाना कुछ नहीं लगा इस तरह से में जो शॉर्ट इलाज घर में कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा और घर में बच्च को बताऊंगा और घर में बच्च लगबख सभी के होते हैं और इस तरह की इंसिटन्स होते रहते हैं हमारे पाब भी इस तरह से बहुत सारी केसे बच्चे ने नाग में डाले और हर माब निकालने कोशिश करने में और अंदर डाल देता है जिसे कि वह लिए नोशी सब्सक्राइब गुश्यागा जाती है त तो उमीद कर तो आपको भी मेरा वीडियो पसंद आए होगा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब कीजिए तब तक स्वस्त्राइब, मन नमस्त्राइए, अनन्दित रहिए, नमस्कार